स्वागत है। आज की कहानी एक ऐसे बॉम्ब ब्लास्ट की कहानी है जो हुआ तो Chandani Chowk में था, पर उसने अपनी आवाज के द्वारा Indian Independence Struggle को इंटरनेशनल लेवल के ऊपर एस्टैब्लिश कर दिया था और इस धमाके की आवाज सारी दुनिया में सुनाई दी थी। चार लोगों के नाम ले रहा हूं, Master Amir Chand, Awadh Behari, Bal Mukund, Basant Kumar Biswas. क्या जानते हैं हम इनके बारे में? आज आप इनकी कहानी सुनेंगे, Delhi Conspiracy Case की कहानी। इस कहानी को जानने से पहले यह जानना जरूरी है कि अंग्रेजों का उस समय हिंदुस्तान में क्या हाल था। 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ था, ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल बने थे, डेमोग्राफिक्स चेंज हो गए थे, एजिटेशंस हुई उसके अगेंस्ट, काफ़ी सारी बॉम्बिंग्स भी हुई और बंगाल में एक revolutionary spirit create हो गई। छोटे-छोटे ग्रुप्स बन गए रिवोल्यूशनरीज के और ये रिवोल्यूशनरीज बॉम्बिंग्स कैरी आउट करते थे, लिटरेचर्स प्रिंट करके सर्कुलेट करते थे, जिसको अंग्रेज ऑब्वियसली सेडिशियस बोलते थे। और दूसरी तरफ 1909 में मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स के नाम के ऊपर एक इंडियन काउंसिल्स एक्ट आया जिसने मुस्लिम्स के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट क्रिएट कर दिया। इसने भी हिंदुस्तान की हिस्ट्री और पॉलिटिक्स को बहुत जबरदस्त तरीके से इफेक्ट किया है। बाद में एजिटेशंस हुई, मुस्लिम लीग के अंडर 1910 में एक मीटिंग हुई जिसमें इन रिफॉर्म्स को सपोर्ट दिया गया और वार्निंग दी गई किसी को भी जो इसके खिलाफ एक्ट करेगा। अंग्रेज, उनको लग रहा था कि अब बंगाल में मैनेज करना पूरे हिंदुस्तान को मुश्किल होगा, तो हिस्टोरिकली, जियोग्राफिकली, पॉलिटिकली Delhi एक सही जगह है जहां कैपिटल बनाया जा सकता है। दिसंबर 1911 में जब किंग का दरबार होता है Delhi में, तो किंग अनाउंस करते हैं कि कलकत्ता से कैपिटल को Delhi शिफ्ट किया जाएगा और 1 अक्टूबर 1912 को Delhi टेरिटरी क्रिएट होती है, जिसमें शाहजहानाबाद, जो हमारा पुराना Delhi है, उसके आगे पीछे के 100 के करीब विलेजेस को उन्होंने एक्वायर किया था और एक नई Delhi क्रिएट की गई और उसका चीफ कमिश्नर बने मिस्टर Hailey.
और वो डिसाइड करते हैं कि 23 दिसंबर 1912 को Viceroy India में Delhi में एंटर करेंगे, जिसको स्टेट एंट्री का नाम दिया गया। उधर बंगाल के विभाजन के दौरा जो प्रभावित थे और जो रिवोल्यूशनरी थे, उनमें रास बिहारी बोस का नाम बहुत रिस्पेक्ट के साथ लिया जाता है। रास बिहारी बोस बंगाल के रिवोल्यूशनरी स्पिरिट को उन्होंने आगे फैलाने में बहुत काम किया है। हरदयाल जो पंजाब यूनिवर्सिटी के बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट थे और सेंट जॉन्स कॉलेज ऑक्सफोर्ड में उनको स्टेट स्कॉलरशिप पे भी भेजा गया था, वो भी रिवोल्यूशनरी स्पिरिट से ज़बरदस्त तरीके से जलना शुरू कर देते हैं। और हरदयाल 1908 तक लाहौर में अपने काफ़ी सारे ग्रुप क्रिएट कर लेते हैं, जिसमें बहुत सारे लोग होते हैं जो वही चीज़ सोच रहे होते हैं कि किसी तरीके से अंग्रेज़ों को हिंदुस्तान से खदेड़ा जाए। 1908 में हरदयाल वापस इंग्लैंड जाते हैं और अपने जो ग्रुप के लोग थे उनको Master Amir Chand को सपुर्द कर देते हैं और master Amir Chand Saint Stephen school जो Delhi में था उसके मास्टर थे। एक सीक्रेट सोसाइटी बनाई जाती है। Awadh Behari Punjab और United Provinces को देखने का जिम्मा लेते हैं। Bal Mukund और दीनानाथ Punjab को लाहौर में रह के देखने का फैसला करते हैं और Master Amir Chand Delhi में रहते हैं। ये सीक्रेट सोसाइटी कोऑर्डिनेट करती है बंगाल के साथ रास बिहारी बोस के थ्रू। रास बिहारी बोस अपने साथ एक प्राइवेट नौकर के तौर के ऊपर Basant Kumar Biswas को लेके आते हैं और फिर फैसला होता है कि cult of bombing will be introduced in Delhi और दिन चुना जाता है 23 दिसंबर 1912 और विक्टिम चुने जाते हैं Viceroy of India Lord Hardinge. होता यूँ है कि 1911 में जब किंग का दरबार हुआ था तो किंग घोड़े के ऊपर निकले थे और हिंदुस्तान की जनता को आदत है अपने राजा को हाथी पे देखने की, तो किंग को किसी ने पहचाना ही नहीं था और किंग बहुत दुखी हुए थे उससे। उससे सबक लेते हुए Viceroy Hardinge ये डिसाइड करते हैं कि वो हाथी के ऊपर एंट्री करेंगे और एक बहुत बड़ा हाथी जिसका नाम मोती था सेलेक्ट किया जाता है। उसके ऊपर चांदी का हौदा था। लॉर्ड और लेडी हार्डिंग उस पर बैठते हैं। 23 दिसंबर 1912 को यह काफिला शुरू होता है पुरानी Delhi रेलवे स्टेशन से Chandani Chowk से होते हुए रेड फोर्ट जाना था, जहाँ दरबार होना था।
कोई पौने बारह के करीब जब ये काफिला पराठे वाली गली के बिल्कुल सामने पहुंचता है तो वहां एक कटरा धूलिया करके एक सेट ऑफ बिल्डिंग्स है, वहां से कोई आदमी इनके ऊपर बॉम्ब फेंकता है और एक बहुत जोर का धमाका होता है। Lord Hardinge कहते हैं कि मुझे लगा जैसे पीठ के ऊपर किसी ने मुझे बड़े जोर का मारा और मेरे पीठ के ऊपर एक उबलता हुआ पानी का जग फेंक दिया है। पीछे मुड़ के देखते हैं तो धुआं उठ रहा था हल्के येलो कलर का। महावीर जो पीछे खड़ा था छत्र लेके तत्क्षण मारा जाता है। दूसरे आदमी की ड्रेस के चिथड़े चिथड़े उड़ गए थे। बट अंग्रेजों का कल्चर देखिए, डिसिप्लिन, कोई नहीं हिला, कोई पैनिक नहीं हुआ, सब अपनी जगह खड़े रहे और उन्होंने कहा ऑर्डर दीजिए, क्या करना है। Delhi की जनता इससे पहले तैमूर लंग को देख चुकी थी, नादिर शाह को देख चुकी थी, अब्दाली को देख चुकी थी, 1857 में हडसन को देख चुकी थी। और कत्लो-आम करना और इस मामूली बात के ऊपर 100-200 लोगों को मारना बहुत आम बात थी, सब सहम जाते हैं, मगर कोई कुछ नहीं करता है। लॉर्ड बोलते हैं आगे चलो, काफिला आगे बढ़ता है, पर Viceroy जो हैं वो बेहोश हो जाते हैं। हाथी इतना सहमा हुआ था कि वो बैठता नहीं है, वो खड़ा ही रहता है। तो पास की दुकानों से उन्होंने कुछ बॉक्सेस लाए, एक के ऊपर एक रख के ऊपर चढ़े और Lord Hardinge को उतारा और सड़क पे लिटाया। फर्स्ट एड दी गई, उनको होश आता है, वो ऑर्डर करते हैं जैसा चल रहा था वैसा ही चलेगा, वहां जाके मेरी स्पीच पढ़ी जाएगी। और फिर Lord Hardinge को वाइस रीगल लॉज की तरफ लेके जाया जाता है। सारा दरबार वैसा का वैसा चलता है, कोई पैनिक नहीं करता है, कोई कत्लो-आम नहीं होता है, कोई तकलीफ नहीं होती है। इस चीज से अप्रिशिएट करके इसको Delhi की जनता ने खुद ब खुद सब्सक्रिप्शन से पैसा इकट्ठा किया और एक रिवॉर्ड इशू किया कि भाई कोई अगर ये बताएगा कि इस बॉम्बिंग का कौन जिम्मेवार है तो उसको ये रिवॉर्ड दिया जाएगा। और पैसा कोई बीस हजार रुपए के ऊपर था। ब्रिटिश सरकार एक लाख रुपए का रिवॉर्ड घोषित करती है। महाराजा पटियाला, नवाब ऑफ बहावलपुर, महाराजा ऑफ ग्वालियर, वो अलग रिवॉर्ड घोषित करते हैं, पर पता कुछ नहीं चलता है। ये जो पैसा पब्लिक सब्सक्रिप्शन से इकट्ठा किया गया था, इस पैसे से दो फंड्स क्रिएट होते हैं, लॉर्ड और लेडी के नाम पे। और जो लेडी के नाम पे फंड होता है उससे लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज बनता है जो आज भी है। और लॉर्ड के नाम पे जो फंड था उससे एक पब्लिक लाइब्रेरी बनती है जो आज हरदयाल पब्लिक लाइब्रेरी के नाम से अभी भी Delhi में है। ये उस दिन की वारदात का एक सुखद फायदा आज भी हमको मिल रहा है।
पंद्रह महीने बीत जाते हैं, पर सुराग कोई नहीं निकलता। उधर बर्कले में बैठे हरदयाल एक पैम्फलेट निकालते हैं जिसमें इस बॉम्ब को स्वीट बॉम्ब का नाम देते हैं। एक साल के बाद एनिवर्सरी के ऊपर एक और पैम्फलेट निकालते हैं जिसका नाम था शाबाश, और ये बहुत ही प्रोवोकेटिव पैम्फलेट था। प्राइस पर कॉपी इस पर लिखा था हेड ऑफ एन इंग्लिश मैन। इन सब चीजों से प्रेरित होके अप्रैल 1913 में हिंदुस्तान में बैठे हमारे क्रांतिकारी जो हैं वो भी एक पैम्फलेट निकालते हैं जिसका नाम है लिबर्टी। और 17 मई 1913 को फैसला किया जाता है कि लॉरेंस गार्डन लाहौर में एक बॉम्ब ब्लास्ट किया जाएगा जब यूरोपियंस डांस कर रहे होंगे। इसका जिम्मा बसंत कुमार विश्वास के ऊपर ही था। विश्वास लास्ट मोमेंट के ऊपर जरा घबरा जाते हैं और बॉम्ब जमीन पे ही छोड़ के आ जाते हैं। राम पदार्थ नाम का एक छोटा सा क्लर्क या प्यून मारा जाता है, बाकी किसी को कोई कुछ होता नहीं है। और उसके तुरंत बाद जुलाई 1913 को एक दूसरा लिबर्टी का पैम्फलेट निकलता है। दिसंबर 1913 को कलकत्ता में कालीपदो घोष नाम के एक कंपोजिटर जो लोकनाथ प्रेस में काम करते थे उनको पकड़ा जाता है और उनके पास से ये कुछ लिबर्टी के पैम्फलेट्स निकलते हैं। लोकनाथ में काम कर रहे कालीपदो सुशांका के मित्र थे जो किसी और बॉम्बिंग केस में बॉम्ब मेकर था। उसके तुरंत बाद एक और पैम्फलेट मिलता है Delhi में। उसका पेपर, उसका टाइप सेटिंग, उसकी भाषा और प्रिंटिंग के तरीके सारे लोकनाथ प्रेस की तरफ इशारा करते हैं। एक चेन एस्टैब्लिश हो जाता है बंगाल रेवोल्यूशनरीज और पंजाब के और Delhi के और यूनाइटेड प्रोविंस के जो रेवोल्यूशनरीज हैं उनके बीच का। पेट्री साहब जो इस इन्वेस्टिगेशन को हेड कर रहे थे, फरवरी 1914 को रेड करते हैं मास्टर अमीर चंद के घर को जो दरीबा कला में है। मास्टर अमीर चंद उसी जगह रहते हैं जहां हमारे मिर्ज़ा गालिब भी रहते थे, और जब जिस साल में मिर्ज़ा गालिब मरे थे उसी साल में मास्टर अमीर चंद पैदा हुए थे। उनके घर में बहुत सारा इंफॉर्मेशन मटेरियल मिलता है कॉरेस्पॉन्डेंस के नाम का।
ड्राफ्ट्स के नाम का, बॉम्ब बनाने का सामान, और उससे फिर एक से एक तार जुड़ते चले जाते हैं। बहुत सारे अरेस्ट होते हैं। रास बिहारी बोस को जैसे ही पता लगता है ये अरेस्ट के बारे में, वो तुरंत बच के निकल जाते हैं और जापान चले जाते हैं। पर ये सारे लोग जो हैं अरेस्टेड, इनमें से दो लोग, दीनानाथ और सुल्तान चंद, ये फैसला करते हैं कि हम सरकारी गवाह बन जाएंगे बाकी रिवॉल्यूशनरीज के खिलाफ। मुकदमा चलता है। ये पता चलता है कि बसंत कुमार विश्वास एक औरत के कपड़े पहन के रास बिहारी बोस के साथ उनकी बीवी बन के 23 दिसंबर को कटरा धूलिया तक पहुंचे थे और उन्होंने वो बॉम्ब हौदे पे फेंका था। ये मुकदमा प्रीवी काउंसिल तक चलता है और फाइनल होने के बाद Master Amir Chand को, Awadh Behari को, बसंत कुमार विश्वास को और Bal Mukund को मौत की सजा होती है। बाकी दो जो सरकारी गवाह थे उनको छोड़ दिया जाता है, कुछ छुट जाते हैं और कुछ को काला पानी की सजा होती है। जब Awadh Behari से पूछा गया मरने से पहले कि तुम्हारी कोई आखिरी ख्वाहिश है, तो उसने कहा end of British rule. Master Amir Chand से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अगर सारे हिंदुस्तानी एक साथ मिलकर थूक दें तो पूरा का पूरा ब्रिटिश एम्पायर उसमें डूब जाएगा। और ये कह के ये चारों लोग फांसी के फंदे पे झूल गए। तीन को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद मेडिकल कॉलेज है Delhi में, वहां पहले Delhi डिस्ट्रिक्ट जेल होता था, फांसी घर आज भी है, आप देख सकते हैं। इन तीन को वहां पे हैंग किया गया था। और 10 मई 1915 को बसंत कुमार विश्वास को अंबाला में हैंग किया गया था। इन लोगों की daring देखने वाली इसलिए है क्योंकि जब दिसंबर के bombing के 3 महीने के बाद Viceroy देहरादून में अपनी लॉज की तरफ जा रहे थे तो उन्होंने देखा कि एक बहुत बड़ा हिंदुस्तानियों का ग्रुप बड़े जोर शोर से सलाम कर रहा है उनको। तो उन्होंने पूछा ये कौन है? तो उन्होंने बताया गया कि भाई ये वही हैं जिन्होंने आपके ऊपर जो bombing का अटैक हुआ था उसको कंडेम करने के लिए बहुत बड़ी जनसभा की थी यहां पे। और बाद में पता लगता है कि वही आदमी जो लीडर था उनका, उसी ने bombing करवाई थी, रास बिहारी बोस।
একবার বিদায় দে মা, ঘুরে আসি।
একবার বিদায় দে মা ঘুরে আসি। হাসি হাসি পড়ব ফাঁসি, দেখবে ভারতবাসী। আমি হাসি হাসি পড়ব ফাঁসি, দেখবে ভারতবাসী। একবার বিদায় দে মা ঘুরে আসি। একবার বিদায় দে মা ঘুরে আসি।